दिपावली का पर्व हमारी जीवन में खुश्या और समरिधी का प्रतीक है। दिवाली की रात अगर आपको सपने में मालक्ष्मी का दर्शन होता है तो उसे बहुत शुब माना जाता है। अम्रिध कलश्त अम्रिधी और देरगायू का प्रतीक है। इसका मतलब यह है कि आपके जीवन में सुख और स्वास्त का वास होने वाला है। खासकर अगर आपके घर में कोई सदस्य लंबे समय से दिमार है तो यह सपना संकेत करता है कि जल्दी स्वास्त लाब प्राप्त होगा आर्थिक तंगी भी दूरोगी। यह मालक्ष्मी की क्रिपा का प्रतीक है जो आपके आर्थिक सिती को मजबूत बनाएगा। कमल का फूल मालक्ष्मी का प्रियर पुश्प है और दिवाली की राज अपने में इसे देखना बहुत ही शुब माना जाता है। अपने शाष्ट क्यनुसार यह सपना इस बाद का संकेत करता है। जीवाली की राज अपने में अगर आप गेपोई अधान के फसल को लहराते वे देखते हैं तो यह भी बहुत शुब माना जाता है। इसका मतलब है कि आपके जीवन में जो भी कटनाई हैं वे जल्द ही समाप्थ होंगे और खुश्यों का दार्ज शुड़ू होगा इस अपना संकेत करता है कि आपके जीवन में धन और सम्रिद्धी कागमन होने वाला है अगर आपके कामों में कोई रिकवाट या बादा है तो वो जल्द ही दूर हो गई और आर्थिक लाप के अपसर मिलेंगे इस अपना जीवन में सकरात्मक बदलाब का संकेत है सपने शास्तर के अंसार दिवाली की रात अगर आपको अपने कुल देवता की दर्शन होते हैं तो ये भी बहुत शुब है रसकारत है कि आपके कोई विशेश मुराद्य मनुकामना जल्द पूरी होने वाली है ये उन लोगों के लिए विशेश रूप से शुब माना जाता है जो लौकरी वेपारिय और किशी विशेश कारे में सपलता की पतीक्षा कर रही है ये सपना इस बात का संके देता है कि कुल देवता की क्रिपा से आपको जीवन में सपलता और स्थिरता प्राप्ट होने